अब लोग सभा के आखरी चरण की लड़ाई बाकी है अंतिम दोर में पंजाब की 13 सीटों पर चुना होना है पंजाब में मतदाताओं का मूड बहुत अपरत्याशित रहा है पंजाबी लोग हमेशा कुछ अलग तरह से वोटिंग करते रहे हैं देश के मूड के साथ भी उनका मूड हो सकता है और नहीं भी 2014 में आम आद्मी पार्टी को 4 सीटे देने वाले पंजाब ने 2019 में केवल एक ही सीट दी पर 2022 आते आते आम आद्मी पार्टी ने बिधान सभा की 3-4 सीटें जीत ली पर 2022 में सीअम भगवंत मान की छोड़ी हुई संगरूर सीट पर पंजाबियों ने आम आद्मी पार्टी को बाहर भी कर दिया आपरेशन ब्लू स्टार और 84 के सिख विरोधी दंगों के बाद किसी को यकीन नहीं था कि यहां कभी कॉंग्रेस अपनी जड़ें जमा सकेगी पर आज प्रदेश की सबसे मजबूत पार्टी के रूप में कॉंग्रेस ही विराजमान है सवाल उठता है किसान आंदोलन के चलते बीजेपी को गाउं में नहीं गुसने देने वाली जनता क्या कभी बीजेपी को ताज पहनाएगी क्या इसका जवाब यही है तो इसका जवाब यही है कि कुछ कहा नहीं जा सकता कब पंजाब कमन बदल जाए प्रधान मंत्री अपने अंतिम दौर के प्रचार में पंजाब में ऐसी अलग जगाई कि कुछ भी संभव हो सकता है आईए समझते हैं कि इस बार के चुनाव में क्या तस्वीर बन रही है गुरुवार को पंजाब के होशियार पुर्मे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस चुनाव की अपनी आखरी रहली की उन्होंने लोगों को संभोधित करते हुए कहा कि पंजाब हमारे भारत की पहचान है ये हमारे गुरुम की पवित्र भूमी है पियम मोदी ने इस दोरान कहा कि आयोध्या में राम जनमस्थान के लिए पहली लड़ाई सिखो नहीं लड़ी थी यू तो पियम मोदी ने भाश्रों में आरक्षन, धर्म और कॉंग्रेस के ब्रश्टाचार मुसलिम तुष्टिकरण की बातें प्रमुकता से रखी पर पंजाब में उन्होंने राम जनमभूमी की चर्चा कर हिंदू वोटों पर अपने एकाधिकार का संकेत दे दिया दरसल पंजाब में हिंदू का ज्यादा तर वोट कॉंग्रेस को मिलता रहा है पियम जानते हैं कि पंजाब में 49 प्रतिशत वोट हिंदू हैं इसके साथ ही करीब 34 प्रतिशत अनुसूची जातियों के वोट हैं उनकी स्पीच में हिंदू के लिए राम मंदिर अनुसूची जनमजातियों के कोटे को मुस्लिम आरक्षन से बचाने की बात मुख्य रूप से रही राम मंदिर का मुद्दा किस तरह जोर पकड़ रहा है ये कुछ दिन पहले पटियारा की रैली से दिखना शुरू हो गया था यहां की रैली में एक समर्थक राम मंदिर की प्रतिकृती लिए खड़ा हुआ दिखाई दिया था एक जून दोहजार चौबीस को ऑपरेशन ब्लू स्टार के 40 साल होने जा रहे हैं लेकिन पंजाब की चुनावी राजनीत में पहली बार ऑपरेशन ब्लू स्टार को लेकर मुख्य धारा की राजनीती हो रही है सिखों की सरवोच संस्था शिरोमडी गुर्द्वारा प्रवंधक कमेटी की तरफ से ऐसी कोशिशें हो रही हैं कि लोगों को इसकी याद दिलाई जा सके यादें ताजा की जा सकें शिरोमडी अकाली दल भी चुनावी रैलियों में इसे खुब हवा दे रहा है जब तक बीजेपी साथ थी अकाली दल ऑपरेशन ब्लू स्टार की सालगिरा से जुड़े कारिक्रमों से एक निशित दूरी बनाने की कोशिश करता रहा पर अब वो भी सोतंत्र है अकाली दल को पता है कि उसे हिंदू वोट अब मिलने से नहीं है तो कम से कम सिखों के सारे वोट तो मिल सकें जाहिर है कि अकाली दल जितना कट्टरपंथी होगा, जितना Operation Blue Star की बात करेगा, उतना ही हिंदू वोटों का ध्रूवी करण होगा जब कैप्टन अमरिंदर कॉंग्रेस के साथ थे, वो हिंदू वोटों को साधने में बाजी मारते रहे अब कॉंग्रेस के पास ऐसा निर्तिरत नहीं है, और दूसरे वीजेपी के पास अब हिंदू वोटों के लिए खुल कर खेलने का मौका है जिस तरह अकाली दल सिख वोटों के लिए खुल कर बैटिंग कर रही है, ठीक उसी तरह भविश्य में बीजेपी भी कर सकती है अकाली दल ने ऑपरिशन ब्लू स्टार की याद दिलाने के लिए जगए जगए बैनर पोस्टर तो लगाये ही हैं SGPC की तरफ से प्रवेश द्वार पर शतिग्रस्त अकाल तक्त इमारत का एक मौडल भी लगाया दिखाया गया है पंजाब में बीजेपी के बजाए कॉंग्रेस, आम आदमी पार्टी, शिरोमडी अकाली दल, मुख्य दावेदार हैं बीजेपी का नाम इन तीनों के बाद ही आता है पर परिसितियां ऐसी बनी हैं कि सभी दल मुख्य रूप से बीजेपी को टार्गेट कर रहे हैं अकाली दल, नेता और पूर्व मुख्य मंत्री, सुखबीर बादल अपनी पार्टी का मुख्य मुकाबला कॉंग्रेस से मानते हैं पर उनके भी टार्गेट पर बीजेपी रहती है पंजाब में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस एक दूसरे के लिए टोन बहुत ज्यादा हाड नहीं रख रहे हैं पर बिरोध और आलोचना लगातार चल रही है पंजाब में कॉंग्रेस नेता भगवंत मान सरकार को अलग-अलग मुद्दे पर टार्गेट कर रहे हैं पर आश्यर जनक तरीके से कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी अमरिस सर में और प्रियंका गांधी पटियाला और फतेगर साहिब में एक बार फिर अर्बिंद केजर है कि पंजाब में उनका कोर वोटर्स हिंदू और दलित ही है जिस पर बीजेपी गिद्ध दृष्टी बनाए हुए है इसी तरह अर्बिंद केजरिवाल भी पंजाब में मुख्य रूप से केंद्र और मोदी सरकार पर ही हमला वर हैं चाहे किसी भी बहाने से या मजबूरी में अगर बीजेपी का नाम लिया जा रहा है तो जाहिर है कि कहीं न कहीं लडाई में लोग बीजेपी को समझ रहे हैं तो जिस तरह से अब की बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वहां राम मंदिर का जिक्र किया है उससे ये लगता है कि शायद बीजेपी पंजाब में कोई करिश्मा कर सकती है